हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में Lalit Narayan Mithila university part two geography subsidiary Manorama guess paper का प्रैक्टिस करेंगे। पिछले वाले वीडियो में पहला सेट कंप्लीट करा दिया हूं, इसके अलावा दूसरा सेट का 100 क्वेश्चन तक का प्रैक्टिस करवा दिया हूं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप दोनों वीडियो देखिए। आज के वीडियो में 100 से आगे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रह गया है उस सब का प्रैक्टिस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 101 देखिए, भारत का 90% से अधिक व्यापार किन मार्गों द्वारा होता है? समुद्री मार्गों द्वारा। भारत निम्न में से जिस वस्तु का आयात करता है वह कौन सा वस्तु है? खनिज तेल। ऑप्शन ए हो जाएगा खनिज तेल। परमान भारत की परंपरागत निर्यात वस्तु है सूती वस्त्र। भारत की परंपरागत निर्यात वस्तु सूती वस्त्र है। भारत के भौतिक विभागों के अंतर्गत उत्तर दिशा में स्थित भाग है हिमालय पर्वत। भारत का काला पानी के नाम से प्रसिद्ध उस द्वीप का नाम है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। निम्न में से कौन सा प्रदेश भारत का हृदय कहलाता है? गंगा का ऊपरी मैदान। कौन सा शहर शिलोंग के पठार नामक प्राकृतिक प्रदेश से संबंधित है? चेरापूंजी। कौन सा प्रदेश भारत का अन्न भंडार कहलाता है? पंजाब व हरियाणा का मैदान। ऑप्शन सी हो जाएगा पंजाब और हरियाणा का मैदान। पश्चिमी हिमालय प्रदेश का क्षेत्रफल है। पश्चिमी हिमालय प्रदेश का क्षेत्रफल 85,780 वर्ग किलोमीटर है। सिंचाई के लिए जिस मैदानी भाग में दामोदर बांध बनाया गया है वह कौन सा है? डेल्टाई मैदान। गोवा दमन तक फैला संसाधन उप विभाग है कोंकण तट। ऑप्शन बी हो जाएगा कोंकण तट। भारत में खनिज पदार्थों की दृष्टि से सबसे धनी प्रदेश है छोटा नागपुर का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद देखिए बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन है। बिहार के कितने प्रतिशत क्षेत्र में कृषि की जाती है? 63.23%। बिहार के लोगों के जीविकोपार्जन का मुख्य आधार क्या है? कृषि। राज्य की कितनी जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है? 86% जनसंख्या। धान निम्नलिखित में से कौन सी फसल है? धान जो है खरीफ फसल है। निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ में नहीं बोई जाती? आलू। बिहार में सर्वाधिक क्षेत्रफल कौन सी बिहार में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सी फसल बोई जाती है? धान बोई जाती है।
बिहार में सर्वाधिक गन्ने की खेती किस राज्य, किस जिले में होती है? पश्चिमी चंपारण में। बिहार में अगर जिला आपसे पूछे किस जिले में सबसे ज़्यादा गन्ने की खेती होती है तो पश्चिमी चंपारण में। अगर भारत में पूछे किस राज्य में सबसे ज़्यादा तो उत्तर प्रदेश में। बिहार में सबसे अधिक जूट कहाँ पैदा होता है? पूर्णिया में। जूट उत्पादन में बिहार का निम्न में से कौन सा स्थान प्राप्त है? दूसरा स्थान। बिहार की मुख्य खाद्य फसलें कौन सी हैं? चावल, गेहूं, मक्का। बिहार में सबसे अधिक महत्वपूर्ण फसल कौन सी है? धान। बिहार में धान का औसत प्रति हेक्टेयर उत्पादन कितना है? एक हज़ार पाँच सौ तैंतालीस किलोग्राम। बिहार में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक जिला कौन सा है? रोहतास। बिहार के कितने क्षेत्रफल पर धान की खेती की जाती है? पैंतीस पॉइंट नौ छः हेक्टेयर पर। बिहार में मक्के का कुल उत्पादन कितना होता है? चौदह पॉइंट दो छः लाख टन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं निम्नलिखित में से किस तरह की फसल है? रबी फसल है। बिहार में गन्ना उत्पादक जिलों में से किसे शामिल नहीं करेंगे? रोहतास को। बिहार में कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए किन स्थानों पर कृषि विश्वविद्यालय स्थापित है? भागलपुर में। अगला क्वेश्चन, बिहार में अन्य फसलों में किस फसल का उत्पादन सर्वाधिक होता है? आलू का। बिहार में तिलहर का उत्पादन सबसे अधिक किस जिले में होता है? पश्चिमी चंपारण में। तंबाकू निम्नलिखित में से किस तरह की फसल है? मुद्रादायिनी फसल है। बिहार में कृषि के पिछड़ेपन का मुख्य कारण निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त है? प्राचीन कृषि पद्धति। उत्तरी बिहार मैदान का बिहार के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? छप्पन पॉइंट आठ छः प्रतिशत। उत्तरी बिहार मैदान के लोगों का मुख्य पेशा है कृषि। उत्तरी बिहार मैदान की सबसे प्रमुख फसल है धान। ऑप्शन सी हो जाएगा धान। दोस्तों इससे पहले चैनल पर पिछले वाले वीडियो में Geography Subsidiary के अलावा history, political science, economics, psychology, इसके अलावा लैंग्वेज पेपर जैसे पचास मार्क्स हिंदी, सौ मार्क्स हिंदी, इस सब का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया हूँ और रेखा और Manorama Guess paper का भी प्रैक्टिस करवा दिया हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप अपने सब्सिडरी पेपर, अपने लैंग्वेज पेपर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लीजिएगा। उत्तरी बिहार के मैदान के कितने प्रतिशत भूभाग पर कृषि की जाती है? चौंसठ पॉइंट नौ छः प्रतिशत पर। उत्तरी बिहार की सबसे प्रमुख मुद्रादायिनी फसल कौन सी है? जूट। बिहार को कितने भौगोलिक प्रदेशों में बांटा गया है? दो। उत्तरी बिहार मैदान में कुल कितने जिले सम्मिलित हैं? कुल इक्कीस जिले सम्मिलित हैं।
उत्तरी बिहार मैदान एवं दक्षिणी बिहार मैदान को बांटने का निम्नलिखित में से कौन सा आधार सही है? गंगा नदी। निम्नलिखित जिलों में सर्वाधिक साक्षरता किस जिले की है? सबसे ज़्यादा साक्षरता पटना। निम्नलिखित नगरों में सबसे महत्वपूर्ण नगर कौन सा है? पटना। अगला क्वेश्चन, दक्षिणी बिहार के मैदान की सबसे प्रमुख नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? सोन नदी। निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में सर्वाधिक चीनी मिलें स्थापित है? पश्चिमी चंपारण में। सिगरेट का महत्वपूर्ण कारखाना निम्नलिखित में से किस शहर में है? मुंगेर में। बिहार में सूती वस्त्र उद्योग के केंद्रों में निम्नलिखित में से किसे शामिल नहीं किया गया है? शाहपुर को। ऑप्शन डी हो जाएगा शाहपुर। बिहार में एकमात्र तेल शोधक कारखाना निम्नलिखित में कौन सा है? बरौनी। बिहार में बिहार स्टेट स्कूटर्स लिमिटेड की स्थापना कहाँ की गई है? फतुहा में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेल डिब्बा उद्योग स्थापित है? जमालपुर में। निम्नलिखित शहरों में निम्नलिखित शहरों में किस शहर में चीनी उद्योग स्थापित है? चनपटिया में। बिहार के किस स्थान पर खाद का कारखाना स्थापित है? बरौनी में। चनपटिया चीनी मिल निम्नलिखित में से किस जिले में स्थापित है? पश्चिमी चंपारण में। वर्तमान में बिहार में वर्तमान समय में कितनी चीनी मिलें कार्यरत है? दस। निम्नलिखित में से किस शहर में अधिक रेशमी वस्त्र के कारखाने स्थापित हैं? भागलपुर में। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। बिहार के किस स्थान पर कालीन का निर्माण होता है? दाऊदनगर में। सीमेंट उद्योग में कच्चे माल का उपयोग होता है चूना पत्थर के रूप में। बिहार विभाजन के बाद शेष बिहार में औद्योगिक प्रदेशों की कितनी संख्या है? आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में चूना पत्थर का प्रमुख उत्पादक जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? पटना। दोस्तों इस वीडियो में डिटेल में इसलिए नहीं बताया बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो जो है वो लेंदी हो जाएगा। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ या चैनल के प्लेलिस्ट में ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया हूँ, वो वीडियो आप देखिए, वो डिटेल में बताया हूँ। और इसमें हमारा टारगेट है कि कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा दिया जाए। सीमेंट उद्योग का कच्चा माल निम्नलिखित में से कौन सा है? चूना पत्थर। चूना पत्थर की प्राप्ति निम्नलिखित में से किस युग की चट्टानों के साथ मिलता है? विंध्यन के साथ। बिहार में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण खनिज निम्नलिखित में से कौन सा है? पायराइट। ऑप्शन बी होगा पायराइट। अभ्रक का सर्वाधिक उपयोग निम्नलिखित में से किस काम में होता है? बिजली उपकरण में। बिहार में पायराइट का कुल भंडार कितना है?
तिरपन पॉइंट चार एक मीट्रिक टन। पायराइट का उपयोग किस रूप में होता है? उर्वरक एवं रसायन के रूप में। बिहार में स्लेट का उत्पादन किस जिले में सर्वाधिक होता है? मुंगेर में। चीनी मिट्टी का सबसे अधिक प्रयोग निम्नलिखित में से किसमें अधिक होता है? क्रॉकरी बनाने में। ऑप्शन बी हो जाएगा क्रॉकरी बनाने में। 2002 से 3 में बिहार में बालू घाटों की संख्या किस जिले में सर्वाधिक है? नालंदा में। जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का स्थान देश में कौन सा है? तीसरा स्थान है। 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार में जनसंख्या का घनत्व प्रति वर्ष किलोमीटर कितना है? 881 व्यक्ति। 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या है 8.29 करोड़। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से देश में बिहार का स्थान है, देश में बिहार का स्थान दूसरा है। जनसंख्या दृष्टि जनसंख्या घनत्व के दृष्टि से दूसरा स्थान है और जनसंख्या के हिसाब से तीसरा स्थान है। बिहार में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का कौन सा जिला सबसे छोटा है? सबसे छोटा शिवहर है और सबसे बड़ा पश्चिमी चंपारण। बिहार में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की सबसे कम संख्या वाला जिला है पटना। बिहार का एकमात्र जिला कौन सा है जिसमें महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से अधिक है? सिवान। 2001 की जनगणना में बिहार की कुल साक्षरता दर है तिरसठ पॉइंट आठ दो प्रतिशत। बिहार की कुल जनसंख्या दो हज़ार एक दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का प्रतिशत है तो भारत की कुल जनसंख्या का आठ पॉइंट पाँच आठ प्रतिशत है। बिहार में किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या रहती है? पटना में। ऑप्शन ए हो जाएगा पटना। बिहार में लिंगानुपात 2011 के अनुसार कितना है? 933। निम्न में कहाँ लिंगानुपात धनात्मक धनात्मक अर्थात 1015 है? गोपालगंज में। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में नगरीय जनसंख्या है ग्यारह पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत। भारत की कुल जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या का प्रतिशत है आठ पॉइंट जीरो सात प्रतिशत। बिहार में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? पटना। बोधगया कैसा शहर है? बोधगया धार्मिक शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अशोक ने अपनी राजधानी निम्नलिखित में से किस शहर में बनाई थी? पाटलिपुत्र में। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला निम्न में से कौन सा है? शिवहर।
बिहार का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? कैमूर। कैमूर जो है बिहार का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहने देता हूँ। तीसरा सेट जो रह गया है वो नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करा दिया जाएगा। इसलिए अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि जब कभी मैं तीसरा सेट अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है या किसी क्वेश्चन का आंसर बाय मिस्टेक मेरे से गलत हो गया है तो कमेंट करके बताइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तीसरा सेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।